हलो दोस्तों जैमा काल मैं आपका दोस्त अंदर शेकर सुनने टू इंफिनिटी चैनल में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सेर करें सस्क्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके दोस्तों वीडियो पसंद आई तो पूरा जरूर देखें जिससे आगे आने वाले राजस्तान के जितने एकजाम है पटवारी, वनपाल, वनरक्षक, हाई कोट, S.I. जितनी भी जो इंपोर्टेंट जिसमें राजस्तान जीके आईगी दोस्तों उसमें आपको बहुत हैल्प मिलेगी तो दोस्तों जो अपना वीडियो रह चुक grateful 43 ऑदा किसान अंदोलन थे उर उनके जनक थे उनको याद करने के ट्रिक बता रहा था मैं तो दोस्तों कल हमने मारवार, बेगू और बिजोलिया किसान अंदोलन के ट्रिक पड़ी थी तो दोस्तों आज जो बचे रह गए उन सभी के बारे में हम ट्रिक के माधिम से बढ़ेंगे आज दोस्तों वीडियो कंप्लीट हो जाएगा पूरा जरूर देखें पसंद आए तो शेर भी करें दोस्तों लाइक जरूर करें तो शुरू करते हैं आज का जो अपना टोपिक रह गया था बूंदी किसान अंदोलन के बारे में तो दोस्तों बूंदी किसान अंदोलन के ट्रिक है कि देविलाल के नयन और नाक से बूंद निकली ये तो हो सकता है देविलाल के नयन और नाक से बूंद निकली आसान सी ट्रिक है तो बूंदी किसान अंदोलन की ये ट्रिक हो बई तो देविलाल से याद रखना दोस्तों कि यह देविलाल गुजर है कौन देविलाल गुजर तो देविलाल गुजर और नयन से याद रखना दोस्तों नैनुराम सर्मा नयन से क्या याद रखोगे नैनुराम सर्मा और नाक से याद रखोगे नानक जी भील और बूंद से याद रखोगे बूंदी अब इन सभी के बार 1926 से चला था दोस्तों 1943 तक याद रखना और इसका नेतवर्थ किया था पंडित जो नैनुराम सर्मा थे उन्होंने किसने किया था नेतवर्थ इसका नैनुराम सर्मा नैनुराम जीने किया था इनका नैनुराम सर्मा और इस आंदोलन के जो और भी थे जैसे नानक बील हो गए नानक बील और देविलाल गुजर ये इस आंदोलन में सहीद हुए थे ये दोनों कौन थे इस आंदोलन में सहीद हुए थे तो पूछ ले कि नानक जी बील और देविलाल गुजर कौन से आंदोलन में सहीद हुए त तो वो था बील अंदुलन दोस्तों तो एक ही ट्रिक से अपन को इसके बारे में पूरी जानकारी मिल गई कि इसमें सहीद कौन-कौन हुए थे और इसके नेतवर्थ किसने किया था और इसको याद करने बूंदी को बूंदी से बूंदी याद रखेना तो 1926 से 1943 तक चला था दोस्तों है नेक्स्ट है अपना अलवर किसान अंदुलन अलवर किसान अंदुलन की ट्रिक हो गई दोस्तों अलवर किसान अलवर किसान गोविंद वे मादो नीमू जल में दो रहे हैं समझ गे कि अलवर किसान जो है गोविंद और मादो ये दोनों अलवर के किसान है जो न नीमू है ना नीमू उसको जल में दो रहे हैं दो ना होता न वो दो रहे हैं तो इसकी ट्रिक हो जाएगी अलवर किसान से अलवर किसान आंदुलन गोविंद से हो जाएगा दोस्तों गोविंद सिंग और मादो से हो जाएगा मादो सिंग इन दोनों का संबंद है दोस्तों ज भाग लिया था और नीमु से याद रहकना दोस्तों नीमु चाना गावं में इसका वो हुआ था निमुचाना गाउं में हुआ था है किसाना अंदोलन निमुचाना गाउं में और जल से याद रखना दोस्तों इसे जलियावाला भाग इत्या कांड के नाम से भी जानते हैं जलियावाला भाग इत्या कांड के और इसे दो से याद रखना दो रात्या गांड के नाम से भी जानते हैं और दो से याद रखने दोस्तों शी दो रात्या कांड के नाम से भी जानते हैं तो दोस्तों नेक्स्ट है अपना सेखावाटी किसान आंदोलन सेखावाटी किसान आंदोलन की बात करते हैं तो इसकी ट्रीक हो जाएगी सेखावाटी नर हर्द की सोर है असाल सी ट्रीक है सेखावाटी से हो जाएगा अपना सेखावाटी किसान अंदुलन नर से याद रखना दोस्तों नरोत्तमलाल जोसी जिनोंने सेखावाटी किसान अंदुलन का नेतवर्थ किया था दोस्तों कौन से नरोत्तमलाल जोसी जी इसका क्या किया था नरोत् किसोरी देवी जो सिक्कर में जो हुआ था उसमें 10,000 महिलाओं का नितवर्थ इन्हों नहीं किया था किसोरी देवी ने दोस्तों याद रखना किसोरी देवी को भी सेखवाटी किसान अंदुलन में ही सम्मंदित है और सिक्कर में 10,000 महिलाओं के साथ इसका नितवर्थ किया ता इसने किसोरी देवी ने तो हो गया दोस्तों यह अपने इंपोर्टेंट जो थे उस और इसका अलग-अलग दोती नाम भी है दोस्तों वो भी याद रख लेना कि इसको जकात भी कहते हैं जकात अंदुलन और तोरावाटी किसान अंदुलन यह दोनों के नाम से जाना जात महिलाओं के साथ नेतवर्थ किया था दोस्तों यह भी सेखावाटी किसान अंदुलन से संबंदित है तो यह होगे दोस्तों अपने तीन तो यह होगे अब बील अंदुलन के बारे में जो हम अधिकतर कंफ्यूज हो जाते हैं कि बीन अंदुलन में कौन-कौन से थे और गो गुई国 और मोतिलाल तेजावत तो इसको याद करने की टीके कि बील को दील मान सबां होगी असान सी टीकर कि गोईल मान सबां होगी बस अब इससे देखो क्या क्या याद होता है गोविंद से याद रखना दोस्तों ये गोविंद गिरी थे जिने हम गोविंद गुरू के नाम से भी जानते हैं ये भी बील अंदुलन से सम्मंदित थे ठीक है बील से बील अंदुलन हो गया मान से दोस्तों मान से याद रखना कि ये मानगड पहाडी जो है मानगड पहाडी पर इनको करमिस्तली बनाई थी इन्होंने गोविंद गिरी ने मानगड पहाडी को करमिस्तली बनाई थी कब बनाई थी 1913 एश्वी में आसान है दोस्तों और सभा से याद रखना दोस्तों संपसभा संपसभा की स्ताफ़ना भी किस ने की थी गोविंदगिरी ने तब की थी 1883 के अंदर ठीक है दोस्तों किलियर हो गया बूलने की होई नहीं सकता कि आप बूल जाओगे से 10-15 वार रिपीट करने ना है इनको जो यह सब्द आपके दिमाग में बैठ जाएंगे तो फिर आपको कभी भी पूछले कि मानगड़ पहाड़ी की करमिस्तली किन की थी गोविंदगिरी की है मोतिलाल तेजावत की तो आप आसानी से बता सकोगे कि बील अंदोलन से संब्दित थे और गोविंदगिरी की यहां कर है अब इसमें देखो क्या क्या याद होता आपको मोतिलाल बावजी एक बील मसीह थी तो मोतिलाल से मोतिलाल तेजावत हो जाएगे बावजी से याद रखना दोस्तों इनको बावजी के नाम से भी जानते हैं एक से याद रखना दोस्तों एक यांदोलन की सुरुवात किस मसीया किसे कहते हैं क्योंसन कहीं बार आया हुआं तो अब हम कन्फीज हो जाते हैं कि गोविंदगीर को कहते हैं या मोतिलाल ते-जाव्द को अब आसान इस ट्रिक में आपको पना चल जाएगा कि फिर कन्प्यूज नहीं होगे तो मोतिलाल बाव जी एक बिल मसीया थे तो आसान से मसीया भी थे बिल आंदोलने से सम्मंधित थे और एक से एक यांदोलनी याद हो जाएगा और बाव जी से इन्हें बाव जी भी कहते हैं तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो like करें, share करें, subscribe करें और बیल अइकन को जरूर दबाएं जिससे ऐसी interesting trick आपको मिल सके दोस्तों तो दोस्तों हसते रहें मुस्कुराते रहें फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें धन्यवाद आप से विका